क्षेत्र। बच्चों, हमने सीखा वर्ग, त्रिकोण और आयत जैसे बंद आकृतियों की परिमिति की गणना कैसे की जाती है। अब आइए जानते हैं कि इन बंद आकृतियों के क्षेत्रफल की गणना कैसे करें। सरल शब्दों में क्षेत्रफल किसी भी बंद आकृति की आंतरिक सतह होती है। सीखना आसान बनाने के लिए आइए एक आलेख कागज का उपयोग करके क्षेत्र की संकल्पना के बारे में जानें। आलेख कागज। आलेख कागज खानेदार होता है, अर्थात उस पर चौकोरों अर्थात वर्गों की विशेष प्रकार की व्यवस्था होती है। आलेख कागज को ध्यान से देखें। प्रत्येक वर्ग को स्पष्ट रेखाओं से दर्शाया गया है। प्रत्येक वर्ग को लंबाई और चौड़ाई की दृष्टि से 10 छोटे वर्गों में बांटा गया है। अतः 10 गुणा 10 बराबर 100। इसका अर्थ है प्रत्येक बड़े वर्ग में 100 छोटे वर्ग होते हैं। एक वर्ग एक वर्ग सेंटीमीटर होता है। आलेख कागज के प्रत्येक पृष्ठ पर 100 भागों के कई बड़े वर्ग होते हैं। हर पाँच क्षैतिज और पाँच लंबवत वर्ग के बाद एक गहरी रेखा होती है। इससे हमें सटीक से वर्ग गणना करने में मदद मिलती है। आइए अब हम आयत के क्षेत्रफल की गणना करना सीखेंगे। एक आयत का क्षेत्रफल, यह आकृति ए बी सी डी देखिए, इसके अंदर एक सेंटीमीटर के छह वर्ग हैं। आयत के क्षेत्रफल की गणना करने का सूत्र इस प्रकार है। आयत का क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणा चौड़ाई। इस आकृति ए बी सी डी में लंबाई तीन सेंटीमीटर है और चौड़ाई दो सेंटीमीटर है। इसी कारण आयत का क्षेत्रफल बराबर तीन गुणा दो अर्थात आयत का क्षेत्रफल बराबर छह वर्ग सेंटीमीटर। हम कागज, पेंसिल और स्केल का उपयोग करते हुए भी आयत का क्षेत्रफल ज्ञात कर सकते हैं। इसे करने में थोड़ा अधिक समय लगेगा, लेकिन यह बहुत दिलचस्प है। यह निम्नलिखित तरीके से करें। एक आयत निकालें जिसकी लंबाई तीन सेंटीमीटर है और चौड़ाई दो सेंटीमीटर है। विरुद्ध दिशाओं के बिंदुओं को पेंसिल और स्केल का उपयोग करते हुए एक रेखा के साथ मिलाएँ। वर्गों की गणना करें। इसका उत्तर भी छह वर्ग सेंटीमीटर ही होगा। इस तरह हम वर्ग के क्षेत्रफल की गणना कर सकते हैं।
वर्ग का क्षेत्रफल। इस आकृति को देखें एम एन आर एस इस आकृति में क्षैतिज और लंबवत अर्थात सीधे और आड़े एक सेंटीमीटर के कितने वर्ग हम देख सकते हैं? वर्ग के क्षेत्रफल की गणना करने का सूत्र इस प्रकार है। वर्ग का क्षेत्रफल बराबर एक भुजा की लंबाई गुणा अन्य भुजा की लंबाई। आकृति एम एन आर एस में एक भुजा की लंबाई तीन सेंटीमीटर है और दूसरी भुजा की लंबाई है तीन सेंटीमीटर। चूँकि ये एक वर्ग हैं, इसीलिए इसकी सभी भुजाएँ समान लंबाई की हैं। वर्ग का क्षेत्रफल बराबर तीन गुणा तीन, वर्ग का क्षेत्रफल हुआ नौ वर्ग सेंटीमीटर। शेष आकृतियाँ P Q R S, E F G H और आई जे के एल का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। आकृतियों का क्षेत्रफल निकालने के लिए उपयुक्त सूत्र का प्रयोग करें। बच्चों, दी गई आकृति का क्षेत्रफल ज्ञात करने की हमें आवश्यकता क्यों है? विचार कीजिए। चलिए एक उदाहरण देखते हैं। रंग देने का काम हो या फर्श की टाइलें बिछाने का काम हो या एक भूखंड खरीदने की लागत, ये सारी बातें और इनकी कीमत प्रति वर्ग सेंटीमीटर या फीट के अनुसार तय की जाती है। इसका मतलब है कि एक वर्ग सेंटीमीटर या एक वर्ग फीट की कीमत तय की जाती है और दिए गए क्षेत्र से गुणा किया जाता है। आइए एक उदाहरण देखें। एक रंगरेज को उस क्षेत्र की गणना करनी है जिसे उसने रंगा है और उसके अनुसार उसका बिल तैयार करना है। मान लीजिए कि एक वर्ग फीट क्षेत्र को रंगाने की लागत या कीमत पच्चीस रुपये प्रति एक वर्ग फीट है और उसने 10 फीट गुणा 10 फुट आकार की दीवार पर रंग दिया है। इस वर्ग की गणना निम्न सूत्र के अनुसार की जाएगी। वर्ग का क्षेत्रफल बराबर भुजा की लंबाई गुणा भुजा की लंबाई। वर्ग का क्षेत्रफल बराबर 10 फीट गुणा 10 फीट। वर्ग का क्षेत्रफल 100 वर्ग फीट। इसीलिए 100 फीट क्षेत्र को रंगने की कुल लागत इस प्रकार होगी। लागत बराबर वर्ग का क्षेत्रफल गुना लागत रुपए प्रति वर्ग फुट में। 100 गुना 25 बराबर पच्चीस सौ रुपए। उत्तर है पच्चीस सौ रुपए लगेंगे। मकान बनाने वाले किसी व्यक्ति को जहाँ पर उसने टाइल्स या फर्श लगाए हैं, उस क्षेत्र की गणना करने की आवश्यकता होती है, ताकि उसके अनुसार वो अपना बिल तैयार कर सके। उस भूखंड का क्षेत्रफल जानना जरूरी है जिसे हमने घर बनाने के लिए खरीदा है। तभी हम पैसों का हिसाब लगा सकते हैं और भुगतान कर सकते हैं। उन परिस्थितियों की सूची बनाइए जहाँ हमें दी गई आकृति के क्षेत्रफल को जानने की आवश्यकता होती है।
हमने क्या सीखा? सरल शब्दों में क्षेत्रफल किसी भी बंद आकृति की आंतरिक सतह की गणना है। आयत का क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणा चौड़ाई, वर्ग का क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणा लंबाई। क्षेत्रफल की गणना कई बातों के लिए आवश्यक होती है। उदाहरण, मकान बनाने वाले व्यक्ति को क्षेत्रफल जानने की आवश्यकता होती है क्योंकि उसे उस क्षेत्र को नापना होता है जहाँ पर उसने टाइल्स या फर्श लगाई हैं, ताकि वो उसके अनुसार अपना बिल बना सके। हमें उस भूखंड का क्षेत्रफल जानना ज़रूरी होता है जिसे हमने घर आदि बनाने के लिए खरीद लिया है। वर्ग, आयत, क्षेत्रफल, सतह, परिमिति, लंबाई, चौड़ाई, योग, क्षैतिज, लंबवत, आलेख कागज़। स्वाध्याय। निम्नलिखित आकृतियों के क्षेत्रफल की गणना कीजिए। एक वर्ग की आकृति डालें जिनमें चारों भुजाएँ चार सेंटीमीटर हो। दो विपरीत भुजाओं वाले एक आयत की आकृति डालें। पाँच सेंटीमीटर और सात सेंटीमीटर की दो विपरीत भुजाएँ हो।